आइए जानते हैं सबसे सस्ते फॉरेन ट्रिप पैकेज कौन से हैं। फॉरेन ट्रिप का प्लान अक्सर लोग बनाते हैं, लेकिन बजट ज़्यादा होने के कारण ये कैंसिल हो जाता है। लेकिन अब आप विदेश जाने का सपना पूरा कर सकते हैं। कुछ ऐसे देश हैं जहां आप पचास हज़ार रुपये तक के बजट में घूमने जा सकते हैं। यहाँ पहुँचना भी ज़्यादा मुश्किल नहीं होगा। तो चलिए इनके बारे में बताते हैं। भारत का करीबी देश नेपाल घूमने के लिए परफेक्ट प्लेस है और सस्ता भी है। यहाँ पर छः दिन और पाँच रातों की ट्रिप का कॉस्ट लगभग लगभग चालीस हज़ार रुपये आएगा। दिल्ली से काठमांडू तक फ़्लाइट से जा सकते हैं। फिर यहाँ नेपाल का रास्ता डेढ़ घंटे का है। यहाँ घूमने के लिए कई सुंदर जगहें हैं। नेपाल फैमिली के साथ भी आप जा सकते हैं। कम बजट में मलेशिया घूमना भी हो सकता है। यहाँ के लिए भारत से फ़्लाइट के ज़रिए आसान रास्ता है। मलेशिया में Kuala Lumpur, Petronas Twin Towers, Malacca और पेनांग हिल घूम सकते हैं। मलेशिया घूमने के लिए 45 से पचास हज़ार रुपये तक का खर्चा आएगा, जिसमें पाँच दिन और चार रातों का टूर पैकेज मिलता है। ये पैकेज पर पर्सन का है। थाईलैंड घूमने जाने का लगभग हर किसी का सपना होता है। सभी को लगता है थाईलैंड काफ़ी महंगा है, जबकि ऐसा नहीं है। थाईलैंड पचास हज़ार के अंदर आप घूम सकते हैं। थाईलैंड के शहर बैंकॉक, चियांग माई, फुकेत आप घूम सकते हैं। यहाँ जाने के लिए दिल्ली से सीधी फ़्लाइट चलती है। मुंबई और कोलकाता से भी फ़्लाइट सीधी आपको मिल सकती है। विदेश यात्रा में वियतनाम सबसे सस्ता देश माना जाता है। यहाँ पर घूमने के लिए आपको सैंतालीस हज़ार रुपये का खर्चा आएगा, जिसमें पाँच रात और छः दिन का टूर पैकेज आपको मिलेगा। वियतनाम में सुंदर समुद्र तट, लैंडस्केप, लजीज स्ट्रीट फूड, गुफाओं का मज़ा आप ले सकते हैं। दिल्ली से वियतनाम की सीधी फ़्लाइट भी आपको मिल जाएगी। तो इनमें से आपको कौन सी डेस्टिनेशन सबसे बढ़िया लगी, आप किस पे अपना honeymoon पैकेज लेना चाहेंगे, हमें कमेंट सेक्शन बॉक्स में ज़रूर बताएं।